हेलो एवरिवन वेल्कम टो टेक्क यॉनिक जेस्ट नेक्स अबम पढ़ेंगे पार्ट टू अब चाप्टर टेन मैजिक पाटर्स तो फर्स्ट क्वेसिन इस लुक अट पाटर्न अपन नंबर्स वन टो सेवन तो यहाँ पर जितने भी सारे नंबर्स लिखे गया है और हरे एक जो लाइन है यहाँ पर इस लाइन गर देखते हैं तो जितने भी सारे लाइन से यहाँ पर 3 प्लस 4, 7, 7 प्लस 5, 12, तो सारे लाइन से आइडिंग अप टो 12 और जितने भी सारे नमबर्स यहाँ पर हमने लिखे हैं, तो यहाँ पर एक से लेकर के नौ तक नमबर्स लिखने हैं, और मेक्शर करना है जितना भी लाइन होगा यहाँ पर, तो 1 to 9 के नमबर्स जो आप लिखोगे, सारे यूनिक नमबर्स होने चाहिए, 1 से लेकर के 9 तक सारे नमबर्स को कवर करना है, और यहाँ पर जितने भी सारे लाइन से, सारे लाइन को जब हम नमबर्स में एड करेंगे, तो तो यह बहुत ही सिंपल क्वेश्चिन है, लेकिन इसको आपको यूजिंग थोड़ा इंट्यूशन और हिटन ट्राइल करना पड़ेगा, तो अगर आप दो-तीन बार थोड़ा ट्राइ करोगे, सबसे पहले तो इस क्वेश्चिन को आप वीडियो को पॉस करो, और खुद से करने का ट्राइ करो, आपको यहाँ पर वन से लेकर के नाइन तक सारे नमबर्स लिखने हैं कुछ इस तरह से, कि जब भी आप एड़ करोगे, that should be equal to 15, तो इसको आप लिखो नमबर्स को कुछ इस तरह से, और फिर एक सलुशन में आपको बता सकता हूँ, कुछ इस तरह से, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो, यहाँ पर हो सकता है, 9, यहाँ पर हो सकता है, 5, यहाँ पर 8, यहाँ पर 4, और यहाँ पर 3, और फिर 6, 2, 7, तो यह एक कॉंबिनेशन हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं है कि आपका जो आंसर है, वो यही हो, आपका आंसर कुछ और भी हो सकता है, तो देखते हैं यह answer हमारा सही है या नहीं add करके देखते हैं तो 9 plus 1 10 10 plus 5 is 15 इस line को अगर हम देखे हैं 5 plus 3 8 8 plus 7 it is 15 इस line को देखे हैं तो 6 plus 2 8 8 plus 7 again 15 इस line को देखे हैं तो 8 plus 1 9 9 plus 6 15 अगर इस line को देखे हैं तो 8 plus 4 12 12 plus 3 is 15 और इस line को देखें तो 9 plus 4 13 plus 2 15 तो यहाँ पर जितने भी सारे lines है सब को add करके यहाँ पर हमें 15 मिल रहा है तो इसको आप खुद से try करो next is magic triangles look at this number pattern rule numbers on each side of the triangle add up to 9 तो आप देखो यहाँ पर उन्होंने कुछ numbers लिखे हैं जहाँ पर line में अगर आप देखोगे जितने भी सारे numbers हैं उनको add करोगे तो that will be equal to 9 for example यहाँ पर हम देखते हैं 3 plus 4 is 7 7 plus 2 it is 9 6 plus 2 it is 8 8 plus 1 is 9 और यहाँ पर उन्होंने total 6 numbers का use किया है तो 1 से लेकर के 6 तक सारे numbers हैं और कोई भी number repeat नहीं हो रहा है students ध्यान से देखिए 3 plus 5 it is 8 8 plus 1 is 9 तो ठीक उसी तरह से यहाँ पर एक exercise है आपके लिए यह आपको solve करना है खुझ से यहाँ पर आपको फिर से 1 to 6 numbers use करने हैं कोई भी number repeat नहीं करना है और 6 numbers को यहाँ पर लिखने है कुछ इस तरह से जहाँ पर हर एक side को add करने के बाद that should be equal to 10 मतलब हर एक line के along जब आप add करोगे that should be equal to 10 तो video को pause करो इस question को खुझ से solve करो और अगर आपने कर लिया तो comment में करो कि yes I have done it उसके बाद हम लोग solution मिलाएंगे तो एक solution में आपको बता सकता हूँ लेकिन आपका solution इससे अलग हो सकता है लेकिन आप check कैसे करोगे तो हर line के along आपको add करना है और देखना है total sum equal to 10 आ रहा है याने तो जैसे for example एक solution यह हो सकता है यहाँ पर लिखते है 1 यहाँ पर लिखते है 6 और यहाँ पर लिखते है तो 3 और यहाँ पर center में 2 तो 3 plus 2 5 5 plus 5 10 तो देख सकते है students हर line के along add करने पर हमें 10 मिल रहा है तो इसको भी आप खुद से try करो next is number towers number can be arranged as a tower we start from below and get this number pattern तो वो कह रहा है किस तरह से इसको solve करेंगे can you see the rule for this pattern we add two numbers below to get the number in the box above them मतलब कि यहाँ पर दो boxes को add कर रहे है वो और दोनों को add करने के बाद जो result आ रहा है that is the upper box मतलब जैसे इन दो boxes को add करेंगे तो जो result आएगा this is the upper box जैसे for example 20 plus 30 is 50 तो यहाँ पर result आए 50 अगर इन दोनों को add करें तो 10 plus 20 क्या होता है that is 30 तो यहाँ पर उन्होंने answer लिख दिया अगर इन दोनों को add करें तो 30 plus 50 that is 80 तो यहाँ पर उन्होंने answer लिखा है तो बस यह simple सा rule है जैसे यहाँ पर उन्होंने यही चीज़ उन्होंने बताया है तो next is using the same rule complete these number towers तो अब उसी rule को use करके हमें number towers करना है rule क्या है students तो इन दो boxes को add करेंगे और जो answer होगा यहाँ लिखेंगे फिर क्या करेंगे जैसे similarly इन दो boxes को 2 और 3 इनको add करेंगे और answer यहाँ लिखेंगे और उपर की दिशा में हम चलते चले जाएगे तो जैसे 1 plus 2 क्या होता है फिर घुल टू तो 3 याँ पर 2 प्लस 3 याँ पर 2 प्लस 3 याँ परिका टू पलशनज प्लस 5 याँ हमे व का प्लस 5 याँ तो 9 अब करेंगे हम बनागे 3 plus 5 that is equal to 8 और फिर 5 plus 7 that is equal to how much students 12 और 7 plus 9 that is equal to how much 16 next is 12 plus 8 that is equal to 20 और फिर 16 plus 12 तो इसको directly कैसे आड करोगे 16 plus 12 को कर दो 16 plus 10 plus 2 16 plus 10 क्या हुता है 26 और फिर plus 2 that will be 28 उसके बाद 28 plus 20 तो ये सारी चीज़े हमने class 3 में बहुत अच्छे से पढ़ा था किस तरह से बड़े numbers को without pen and paper directly mind calculation कर सकते है simple breaking techniques को use करके तो मैं आशा करता हूँ अपने class 3 के सारे maths के वीडियो देखे हैं अगर आपने नहीं देखे हैं तो हमारे channel में class 3 mathematics का playlist है उसको open करो और जितने भी सारे वहाँ पर lectures हैं उनको अच्छे से देखो next is 28 plus 20 तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि इन calculations को कैसे करते हैं 28 plus 20 direct mind calculation करेंगे तो कैसे करेंगे 28 को लिखेंगे 20 plus 8 और फिर यहाँ पर plus 20 तो अब हम क्या करेंगे 20 plus 20 this is 40 और plus 8 टोटल कितना आ गया 48 तो यह हो गया हमारा answer next same rule हमें यहाँ पर भी apply करना है तो 5 plus 10 कितना होता है 15 तो यहाँ पर होगा 15 और फिर यहाँ पर 15 plus 20 कितना होता है that is equal to 35 और यहाँ पर है 10 plus 15 that is equal to 25 जो उन्होंने अल्रेडी लिखा है remaining question को please आप complete करो next is the same sum rule some friends are playing with number cards see how they add तो यहाँ पर उन्होंने कुछ number cards में कुछ numbers लिखे है starting from 11 और फिर 12, 13, 14, 15 and the last number is 16 so this number is first from left this number is first from right तो same sum rule क्या है देखे students यहाँ पर left से पहला number क्या है 11 right से पहला number क्या है 16 तो 11 plus 16 और लिखा है that is equal to 27 उसके बाद अगर हम next number को देखे है तो what is the second number this is the first from left so what is the second from left that is 12 तो यहाँ पर 12 रिखा है और what is the second from right so this is the first from right this is the second from right तो 12 plus 15 अगर आप add करोगे you will get 27 next what is the third from left and what is the third from right तो third from left is 13 और third from right क्या है तो that is 14 तो 13 प्लस 14 तो that is equal to 27 और तीनों ही cases में आप देख सकते हो students जो sum आया that is same and that is equal to 27 तो इसलिए इसे वो कह रहा है same sum rule तो we get the same sum when we add two numbers first from left and first from right अम देख चुके है that is 27 फिर से second from left second from right that is also 27 third from left third from right that is also 27 तो we are always getting the same sum question is now you write any number and the three numbers after that make a pattern using the rule see if you get the same sum तो यहाँ पर आप कोई भी number से start करो और उसके बाद तीन numbers लिखो और फिर आप देखो कि यह जो sum rule है यह follow हो रहा है या नहीं चलिए हम देखते है students तो हम कोई भी random number से start करते हैं first from left क्या है 13 और first from right क्या है 16 तो इन दोनों को add करेंगे सबसे पहले हम करते है 13 plus 16 तो कितना होगा 13 plus 16 तो हम कैसे add करेंगे इसको directly कैसे करेंगे तो 13 plus 16 को break कर देते हैं 16 को लिखते हैं 10 plus 6 ऐसाम लिख सकते हैं because 10 plus 6 is 16 तो उसके बाद हम क्या करेंगे 13 plus 10 that is 23 23 plus 6 it is 29 तो यहां पर हमें क्या answer मिला 29 उसके बाद हम क्या करेंगे second from left और second from right इन दोनों को add करेंगे तो what is second from left that is 14 what is second from right that is 15 तो यहां पर add कर दो 14 plus 15 add करके देखो क्या answer आ रहा है तो इसको भी आप break करके add कर सकते हो directly भी कर सकते हो 14 plus 15 को कर दो 10 plus 5 या फिर आप 14 को भी break कर सकते हो 14 plus 10 is 24 24 plus 5 that is 29 तो आप देख सकते हो यहां पर भी दोनों केस में आपका जो sum आया that is equal to 29 यहां पर आप दूसरे numbers को ले करके भी try कर सकते हो of number cards के लिए काम करेगा या नहीं जैसे for example अभी जो हमने question देखा था यहां पर total number of number cards कितने थे 123456 तो total number of number cards थे 6 and 6 is an even number तो students even number or odd number क्या होता है यह हमने पिछली lectures में पढ़ा था even numbers are the numbers which are divisible by 2 तो जब आप even numbers को 2 से divide करोगे तो remainder 0 आएगा और odd numbers क्या होते हैं तो odd numbers and जब हम उसको 2 से divide करते हैं तो remainder हमें 1 मिलता है तो what are even numbers even numbers for example 2 यह 2 से start होता है and then 4 and then 6 and then 8 and then 10 and then 12 और फिर plus 2 करते हैं चले जाओ 14, 16, 18, 20 and so on so these are what these are even numbers ठीक है तो odd numbers क्या होते हैं students तो odd numbers क्या होंगे it starts with 1 and then यहां से आप 2 add करते हैं चले जाओ 3 तो आप देख सकते हो यहां पर जितने भी सारे numbers से यह 2 के table में नहीं आएंगे this should not be 4 this should be 5 because 3 plus 2 is 5 तो odd numbers कौन से numbers हैं 1 से start होते हैं और 2 से divisible नहीं होते और जब हम 2 से उनको divide करते हैं तो remainder 1 आता है for example अगर हम लिखेंगे 3 divided by 2 तो उस case में हमें remainder 1 मिलेगा इसके बारे में हम लोग और अच्छे से पढ़ेंगे बस आप इतना याद रखना even numbers जो है वो 2 के table में आते हैं जैसे 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6, 2 4s are 8, 2 5s are 10, 2 6 are 12 and so on या फिर आप 2 से start करो और 2 2 यहाँ पर add करते चले जाओ तो they are even numbers और यह है यह 2 के table में नहीं आते और यह 1 से start कर सकते हैं और फिर यहाँ से 2 2 add करते चले जाओ तो सारे odd numbers आपको मिल जाएंगे जैसे 1 plus 2 is 3, 3 plus 2 is 5 and 5 plus 2 क्या होता है so that is 7, 7 plus 2 is 9, 9 plus 2 is 11, 11 plus 2 is 13, 13 plus 2 is 15, 15 plus 2 is 17 and so on so what are these, these are odd numbers तो यहाँ पर मैं numbers को small में nos लिख रहा हूँ ठीक है तो these are odd numbers तो मेरा सवाल क्या था, मेरा सवाल था कि यहाँ पर some rule किस case में valid होगा total number of cards यहाँ पर कितने हैं तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 total number of cards हैं 6 और यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो total number of cards कितने थे, तो 4 हमें उन्होंने cards दिये थे number लिखने के लिए तो total number of cards यहाँ पर 4 थे, तो हमारा सवाल यह है कि जो some rule है क्या वो सिर्फ even numbers के लिए काम करता है, क्योंकि आप देखो 6 भी 2 के table में आता है और 4 भी 2 के table में आता है, मतलब both are divisible by 2 मतलब यह दोनों ही even numbers है, लेकिन क्या अगर odd number of cards हमें दिया जाए तो क्या यह some rule काम करेगा, चलिए हम देख, students यहाँ पर हमने कुछ cards लिए है तो सबसे पहले आप बताओ total number of cards यहाँ पर कितने हैं, count करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, total number of cards यहाँ पर 5 हैं, और हमें क्या पता है, 5 क्या है, 5 is odd number क्यों, क्योंकि 5 2 के table में नहीं आता, और अगर आप 2 से divide करोगे तो remainder 1 आएगा या फिर आप यहाँ पर भी देख सकते हो, अगर आप 1 से start करोगे और 2 to add करते चले जाओगे तो कहीं पर आपको 5 मिलेगा, this clearly shows that it is an odd number तो अगर total number of cards odd हैं, तो क्या हम some rule apply कर सकते हैं, चलिए देखते हैं कोई भी random number से हम start करते हैं, जैसे for example 14, तो next number क्या होगा, 15 next number क्या होगा, 16, next number 17, next 18 तो यह सारे numbers हम नहीं यहाँ पर लिख लिए, तो some rule क्या कहता है, students first from left, first from right, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यह है first from left, तो यह जो number है 14, this is first from left, और यह जो number है 18, this is first from right ठीक है, तो students यहाँ पर first from left क्या है, that is 14 and what is first from right, that is 18, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, first from left और first from right को add करते हैं, मतलब 14 plus 18, तो what is 14 plus 18 equal to, तो हम यहाँ पर करेंगे, 14 को break कर देते हैं, that is 10 plus 4 और plus, यहाँ पर लिख देते हैं 18, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, 18 plus 10 that is 28 plus 4, this is equal to how much, 32, तो यहाँ पर first जो सम रूल का जो total sum आया हमारा, that is equal to 32, next हम क्या करेंगे, second from left को add करेंगे second from right से, what is second from left, that is 15, what is second from right, that is 17 क्योंकि first from right is 18, second from right is 17, तो अब हम add करेंगे, 15 plus 17, चलिए हम कर के देखते हैं, 15 plus 17, this is equal to how much, तो सेम हम क्या करते हैं, 15 plus 17 को break कर देते हैं, 10 plus 7, so what is this equal to, 15 plus 10 is 25, 25 plus 7 is 32, तो यहाँ पर भी हमें क्या आया, 32, 32, next हम क्या करेंगे, third from left और third from right को add करेंगे, तो what is third from left students, this is first from left, this is second from left, this is third from left, which is 16, and what is third from right, देखते हैं, that is also equal to 16, because this is first from right, this is second from right, and this is third from right, so third from left और third from right, दोनों ही 16 है, तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे, third from left, which is 16, plus third from right, which is again 16, और दोनों को add करोगे, that you will get 32, because 16 plus 16, it is equal to 32, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो, some rule हमारा valid है, काम कर रहा है, अतलब some rule, odd number of number cards में भी काम करता है, even number of number cards में तो वो काम करता ही है, जो हमने यहाँ पर already देख लिया था, तो students इस तरह के कुछ patterns आप लिखो, चाहे odd हो या even हो, दोनों में आप try करो और देखो, some rule जो है, वो work कर रहा है या नहीं, next is patterns with addition, जैसे 1 plus 2 plus 3, that is equal to 6, 2 plus 3 plus 4, that is equal to 9, 3 plus 4 plus 5, that is equal to 12, तो आप देखो, अगर हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, 1, 1 increment कर रहे हैं, मतलब एक, जो है हम increase कर दे रहे, 1, यहाँ पर था 1, तो इसे हमने 1 increase कर दिया, this is 2, यहाँ पर 2 था, तो 2 plus 1, 3, 3 था, 3 plus 1, 4, तो सबसे पहले 1 plus 2 plus 3, अगर हम इस row को add करे, तो we get 6, फिर 1 increment करने के बाद, अगर हम इस row को add करे, तो what we will get, 3 plus 2, 5, 5 plus 4 is 9, और फिर यहाँ पर 1 increment फिर से कर देंगे, तो this is 3, यहाँ पर 4 और यहाँ पर 5, तो अगर हम इस row को add करे, तो what we will get, 3 plus 4 is 7, 7 plus 5 is 12, तो आप देख सकते हो, each time, यहाँ पर 3 increase हो जा रहा है, तो यहाँ पर 1st row में हमें मिला था 6, 2nd row में हमें मिला था 9, और 3rd row में हमें क्या मिला, which is 12, तो हर बार की, आप देख रहा हो, कितना total increase हो रहा है, तो that is 3, मतलब 6, 9 से 3, 3 चोटा है, मतलब 9 minus 6, that is equal to 3, तो हर बार 3 increase हो रहा है, तो what is 12 minus 9, that is equal to 3 again, तो हर बार की तरह 3 increase हो रहा है, तो that is equal to how much, 3 is equal to हर बार यहाँ पर आप कितना add कर रहे हो, तो अगर आप देखोगे 1 और 2, इन दोनों के बीच का जो difference है, that is equal to how much, that is equal to 1, और यहाँ पर भी 1 add किया, यहाँ पर भी 1 add किया, तो total कितना add किया हमने, 1 plus 1 plus 1, 3, वो total जो हमने add किया था, वो यहाँ पर हमें difference में दिख रहा है, similarly, 2 plus 1 is 3, तो यहाँ पर 1 add किया था, यहाँ पर भी 1 और यहाँ पर भी 1, तो यहाँ पर हमने कितना add किया था 1, increment किया था 1 से, यहाँ पर भी 3 को increment किया था 1 से, 4 को increment किया था 1 से, तो increment करने के बाद यहाँ पर क्या मिला था 5 यहाँ पर क्या मिला था 4 यहाँ पर क्या मिला था 3 इन तीनों को add करें तो हमें क्या मिला 12 और original जो numbers थे 2, 3, 4 इनको जब हम add करें तो क्या मिलेगा that is equal to 9 तो total हमारा जो number है जो total sum है वो कितने से बढ़ गया वो बढ़ गया 3 से which is equal to जितना हर बार हमने यहाँ पर number increase किया था तो यहाँ पर वो वही चीज़ कह रही है oh the sum grows by 3 each time क्योंकि यहाँ पर हम हर बार 1, 1 जो है increment कर रहे हैं यहाँ पर भी 1 यहाँ पर भी 1 तो total जो sum हो गया that grew by 3 जैसे यहाँ पर for example 1 plus 2 plus 3 plus 4 तो क्या होगा 2 plus 1 3 3 plus 3 6 6 plus 4 10 total आगा है 10 next अब वो क्या कर रहे हैं यहाँ पर increment कर रहे हैं 1 से तो students यहाँ पर आप directly answer बता दोगे जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर टिवम ने add किया we got 10 और फिर हम क्या कर रहे हैं हर एक नंबर को एक एक increase कर रहे हैं तो यहाँ पर भी 1 increase कर दिया 2 को 1 से increase कर दिया 3 plus 1 कर दिया 4 plus 1 कर दिया हर एक नंबर को 1 1 increase कर दिया तो यह जो sum होगा यहाँ पर जो जितने सारे numbers हैं यहाँ पर इनको जब हम add करेंगे तो जो हमें Sum मिलेगा, वो पुराने वाले Sum से कितना ज्यादा होगा? वो आप यहाँ से directly बता सकते हो, कि हर बार हमने कितना Increase किया था 1, तो 1 प्लस 1, 2, 2 प्लस 1 3, 3 प्लस 1 4, तो मतलब यहाँ जो Sum हमें मिलेगा, वो पुराने वाले Sum से 4 ज्यादा होगा, आप देख भी सकते हो इनको add करके 2 plus 3 that is equal to 5, 5 plus 4 is 9, 9 plus 5 is 14 and 14 minus 10 that is equal to 4 similarly यहाँ पर आप देख सकते हो फिर से हमने 1 1 increase कर दिया तो total हमने कितना यहाँ पर add किया that is again 4 तो जो हमारा resulting sum होगा इस row का वो पुराना वाला जो sum था 14 उससे कितना ज्यादा होगा लेते हैं इनको add करते हैं तो 3 plus 4 that is 7, 7 plus 5 is 12 12 plus 6 is 18 तो total आगे 18, 18 minus 4 करके देखो you will get 4 तो यह है simple सा एक और sum rule now you try to make such pattern with 5 numbers in order students यहाँ पर हमें कुछ numbers लिखने हैं और यहाँ पर जो हमने activity करी थी वही same activity यहाँ पर करना है और देखना है कि does the sum grow by 5 each time or not तो यहाँ पर उन्होंने 1 से start किया था हम 1 से start नहीं करते हैं हम कुछ और number से start करते हैं जैसे for example हम start करते हैं 5 से तो next हम क्या करेंगे 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 तो यहाँ पर आपको सारे numbers को increasing order में लिखना है जैसे यहाँ पर उन्होंने 1 plus 2 plus 3 plus 4 इस तरह से शुरू किया था हमने शुरू किया है 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 तो सबसे पहले इनको add करके देखते हैं total sum यहाँ पर क्या आ रहा है तो 5 plus 6 is 11 11 plus 7 is 18 18 plus 8 is 26 26 plus 9 is 35 तो total sum हमें मिला 35 next हम क्या करेंगे हर एक number को 1 से increment करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे तो मतलब increment करना मतलब 1 add करना तो 5 plus 1 is 6 6 plus 1 यहाँ पर क्या होगा 7 7 plus 1 is 8 8 plus 1 यहाँ पर क्या होगा 9 9 plus 1 यहाँ पर क्या होगा 10 अब सारे numbers को add करो और देखो आपको total कितना मिल रहा है 6 plus 7 13 13 plus 8 21 plus 9 is 30 और फिर प्लस 10 तो finally we get here that is equal to 40 एक बार और चेक करते हैं 10 plus 9 is 19 plus 8 27 plus 7 34 plus 6 40 तो इस तरह से भी आप add कर सकते हो इस direction से भी आप add कर सकते हो तो main जो चीज हमें देखना है वो यह है कि इन दोनों के numbers के बीच का जो difference आया that is equal to how much 5 इसका मतलब जो total sum था it grew by 5 तो ऐसा क्यों हुआ क्योंकि हर बार हमने कितना add किया था यहाँ पर 1 यहाँ पर 1 यहाँ पर भी 1 तो हर जगा हमने 1 add किया था तो आप total देखो हमने कितना add किया यहाँ पर that is 1 plus 1 2 plus 1 3 plus 1 4 plus 1 5 तो यहाँ पर total हमने 5 add किया था that is why जो हमारा यह जो next row है, इसका sum हुआ, वो पुराने वाले sum से 5 ज्यादा हुआ, क्योंकि total यहाँ पर हमने 5 additions करी हैं, इसलिए यहाँ पर हमें जो difference मिला, that is equal to 5, next हम क्या करेंगे, फिर से 1, 1 increment करेंगे, तो what is 6 plus 1, 7, 7 plus 1, 8, 8 plus 1, 9, 9 plus 1, 10, what is 10 plus 1, that is 11, students हम guess करके बता सकते हैं, यहाँ पर जो भी number आएगा, sum आएगा, वो पुराने वाले sum से कितना ज्यादा होगा, वो यहाँ पर हमने कितना add किया है, वो बताएगा, तो यहाँ पर हमने 1 add किया था, हर बार इस बार भी हमने 1 add किया है, मतलब total हमने 5 add करे हैं, तो total 5 add करें, मतलब जो नया sum आएगा, वो पुराने वाले sum से कितना ज्यादा होगा, that will be equal to 5, या कितना greater होगा, that will be 5, तो add करके देखते हैं, 7 plus 8, that is 15, plus 9, 24, plus 10, 34, plus 11, that is 45, और हमें पता है, 45 minus 40, this is equal to how much, it is equal to 5, तो ऐसे भी आप चेक करके देख सकते हो, तो students इसको आप continue करो, यह आप पर फिर से 7 plus 1, 8, 8 plus 1, 9, 9 plus 1, 10, 10 plus 1, 11, 11 plus 1, 12, सारे numbers को फिर add करो और देखो, कि जो नया sum आया, वो पुराने वाले sum से 5 जादा है या ने, तो प्लीज इसको continue करो, और इसको complete करो as a homework, तो does the sum grow by 5 each time, answer is yes, तो ठीके students, यह था part 2, secret messages हम पढ़ेंगे part 3 में, अगर आपको videos ढूडने में परिशानी होती है, जैसे अगर आपने कोई एक part देखा है, और दूसरा part आपको नहीं मिल रहा है, तो description में मैं links डाल देता हूँ, next part का, अगर आपको नहीं समझा रहा, तो वो अपने parents से, या फिर अपने भाईया से पूछ सकते हो, कि description क्या है, और उस description में आपको next part का video मिल जाएगा, जैसे ये part है part 2, तो part 3 का जो link है, वो मैं description में डाल दूँगा, वहाँ पर आप directly part 3 पढ़ सकते हो, दूसरा तरीका ये भी है, कि आप directly हमारे channel में click कर सकते हो, और maths magic class 4 के playlist में जा सकते हो, उस playlist में मैंने order में सारे videos को डाल दिया है, तो वहाँ प करता हो, आपको सारी चीज़े समझ आई, और भी practice करते रहो, और बहुत खुश रहो, thanks for watching.